नमस्कार स्वागत है आपका मैं हूँ अभिशेक शुकल 36 गड़ में चुनाओ इस वक्त चरम पर आ चुका है चुनाओ प्रचार चल रहे हैं तमाम बयान सामने आ रहा है और देश भर में भी इस वक्त महौल गर्म है भाजपा अपने तरीके से प्रचार कर रही है तीन चार म स्वागत है आपका एक्जाम अगर कहा जाए तो आधा निकल चुका है और आधा भी बचा हुआ है और आप तो स्कॉल और स्टुडेंट रहे हैं लंबा अनुभाव आपका है क्या लग रहा है कि पिछला जो परचा गया है चार सीटों का और कैसा गया है एक तो परथम चरन में बस्तर लोगसभा का चुनाव संपन हुआ है जिसमें पिछली बार से ज्यादा मद्दान हुआ है और दुत्ते चरन में राजनान गाओं काकेर और महासमुंद लोगसभा का चुनाव संपन हुआ है उसमें भी 75 परतिसर से ज्यादा मद्दान हुआ ह और जो feedback हमारे पास है उसमें चारों सीट परचन मतों से भारती जनता पार्टी निकाल रही है वही विरोधी थे जो विधान सभा में जिनके खिलाफ आप लोगों ने चुनाव लड़ा था और कॉंग्रेस ने फिर से उनको repeat किया लोक सभा में खड़ा किया तो कैसे क्या कुछ रणनीती बदलनी पड़ी या कुछ चैलेंजेस जादा देखने पड़े विधान सभा किया पेक्षा देखे आज 36 गड़ ही नहीं पूरे देश की जनता का विश्वास भारती जनता पार्टी के प्रती और हमारे देश के असोसी प्रधान मत्ती के प्रती बहुत बढ़ा है और उसके उल्टा कांग्रेस अपना विश्वास खोया है जनता का विश्वास खोया है 2018 के विधान सभा चुनाव में इनके बड़े बड़े लोकलु भामन वादे थे 36 वादों का इनका जन घुसना पत्र था इनको 5 साल सरकार चलाने का आउसर भी मिला लेकिन 5 साल में 36 में से एक भी वादा पूरा नहीं कर पाए बलकि 5 साल में 36 गड़ कु अपरात का गड़ बना दिएछ भर्ठाचार का गड़ बना दिए और इस तरह से च tari गड़ की जनता का विश्वा से लोग खोड चुके हैं और जनता का विश्वास आज हम लों के प्रतीarme भवारती जनतापारbti के प्रती और हमारे देश के सुस्वी प्रधामती के परती बहुत बढ़ा है अच्छाटिस गड़ में ग्यारा सीटों का आप लोगों ने लक्ष रखा हुआ है और इससे पहले तक आप लोगों नौ या दस सीट पर आकर रहे हैं कैप्टन के तौर पर अब आपके हाथ में कमान है सभी जगा प्रचार कर रहे हैं क्या ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर आपको लग रहा है कि हाँ इस बार सभी ग्यारा आपके हाथ में आ जाएंगे तो ग्यारा में से नौ लोग सभाज सीट हम लोग जीते भारती जनता पाटी जीती और उस समय अगर विधान सभा के दिश्टी से बिसले सन करें तो 65 विधान सभा में भारती जनता पाटी जीती थी और इसके पहले दो बार 11 मेंसे दस दस लोग सभासीठ भारती जनता पार्टी जीड़ चुकी है और इस बार 11 का 11 उमीद इसलिए हम लोग कर रहे हैं कि 10 साल मोदी जी के कामों का उसर है और तीन महने में हमारी भारती जन्तापाटी की छत्यगड की सरकार जो मोदी की गारंटी को पूरा करने का प्रयास किया है महलाओं को महतारी बंदन योजना में पैसा दिये हैं किसानों को धान का बोनस दिये हैं उनको अंतर की रासी एक मुस्त दिये हैं रामलला दर्सन योजना सुरू किये हैं, तिंदूपत्ता खरीदी के आर्डर कर चुके हैं 55 प्रतिमानक बोरा के हिसाब से, तो इतना काम तीन महने में हम लोगों ने मोदी जी के आश्यवाद से किया है, तो ये सब काभीले तारीफ है, जनता तारीफ करती है, सब आजकल बो प्रतिमानक बोरा के आश्यवाद से किया है, तो इस बार चार में जा रहे हैं, और हमको लगता है कि हम करीब 50 से उपर विधान सभा जा चुके हैं, या जहां भी आदन्य मोदी जी की सभा हो रही है, या हमारे ग्रिहमंत्री जी की सभा हो रही है, या और भी हमारे बड़े के नेता है, या हमारे प्रदेश के नेता जा रहे हैं, हम सवयम जा रहे हैं, सब जगह पार जन समों उमड़ रहा है, उनमें सब में भारी उत्सा है, और यह सब को देखते हुए हमको पूरा विश्वास है कि इस बार पूरी सीट, 11 की 11 सीट भारती जनता पार्टी जीतेग प्रदान मंतरी ने अभी नियूज इटिंग के एक इंटर्व्यू में कहा कि कॉंग्रेस का जो मैनिफेस्टो है, वो मुस्लिम तुष्टी करनवला है, और आरक्षर में भी सेंध लगाने की कोशिश कॉंग्रेस कर रही है, तो इस बयान को किस तरीके से देखते हैं? देखे, कॉंग्रेस मुद्दा भीहिन हो गई है, और उनको अपनी हार इसपस दीख रही है, और इसलिए बोखलाए हुए हैं, और कुछ भी अनरगल हमारे प्रदान मंती जी को पर भी टिपनी कर रहे हैं, उनके सर फोड़ने की बात करते हैं, तो कोई उनको सराब देता है की मोदी मर जाए, तो इस सब कोई चुनाव केंपेनिंग का हिस्सा है कह सब, और ओभी बड़े-बड़े मलब निता लोगों के मुख से, तो इसको क्या कहेंगे, वो खलाए हुए लोग यह ऐसा बोल सकते हैं, जिनका मान सिंग संतुलन खराब हो चुका है, वह इस तरह से काये कि यह लोग जनता के पास जाके कुछ विकास-विकास की बात तो करी नहीं सकते हैं, भठाचार के अलावा उन्होंने कुछ किया ही नहीं है, च्छतिर ग्रण में तो पांच सालों में या तुष्टिकरण की, धर्मांतरण की, या जैसे आप लोगों ने महादेव ऐप या शराब की बात की थी, ये विधान सभा की मुद्दे क्या आप जब जा रहे हैं, तो आज भी लोगों के भी जिन्दा है, लोगों को प्रभावित कर रहे हैं? चाहे कोईला का है, चाहे रेत का है, चाहे डीमेप तक भी पिकिये हैं, इसको लेकि कॉंगरेस के नेता भी अंदर हैं, उनको सहिक करने वाले अधिकारी भी अंदर हैं, और जो जाँच जिन्सी है लगाता, जाँच कर रही है, और बहुत सारे लोग उसमें फस्ते भी जा रहें है? बिल्कुल राम मंदिर क्या कोई मुद्दा 36 गड़ में है आप जब लोगों के भी जा रहे हैं तो राम मंदिर को लेकर तमाम बाते होती थी आपको लग रहा है कि राम मंदिर हो या आप जो तीर्थ ही यूजिना आप लोगों ने लाई है रामला दर्शन उसका प्रभावा उसका असर दिख रहा है कुछ नहीं बहुत कुछ दिख रहा है जब राम मंदीर की बात करते हैं चुनावी सभा में तो तालियों की गड़ गड़ाहट सबसे ज़्यादा बचती है कहीं कि बहुत अपेक्षा था शत्रीगर की लोगों को की अध्या में की माता जी कॉसल्या ओ छत्रीषगर की धर्ती में पैदा हुई थी छत्रीषगर माता कॉसल्या की धर्ती है और इस नाते भांचा हुए तो बहुत लगाव भी है भगवान राम से और सबकी बड़ी एक्षा थे कि अध्या में भगवान राम भब मंदिर में विराजें जो आज 22 जन्वरी को विराज चुके हैं और छत्तिगड़वालों को बहुत खुसी है और पिछले समय सबने देखा है कि किस किस तरह से खुसी मनाये हैं यहां का चावल गया है यहां का सबजी गया है यहां के लोग जा जाके वहां पर महनों महनों वहां पर लंगर चलाए हैं औ और भी कई तरह से यहां से डॉक्टर गए हैं वापर महनों महनों निसुल के लाज किये हैं तो इस सब शत्यगड़ वाले खुश्या मनाएं प्रधार मंत्री आप से समय समय पर रिपोर्ट भी लेते रहें जैसे अभी दूसरी चरण के प्रचार के बाद आप से फोन पर बात चीत हुई उनको कितने संतुष लग रहे हैं क्या बात चीत हुई थे आप अपडेट लेते हैं जैसे पहले चरण का भी चुना हुआ तब भी पूछे थे अभी तीन लोग सभा का दूत्ते चरण ने हुआ तब भी पूछे थे विशेश लगाव चतित गड़ को लेके उनक परिवार मानते हैं तो लगा तो उनका सबसे हैं बची साथ सीटों को लेकर आप सभी जगा जा रहे हैं क्या आपको लग रहा है कि क्या वहां पर समीकरण बन रहे हैं क्योंकि कई सीटे ऐसे कोरबा जो पिछली बार आप लोग के पास नहीं थी उसको लेकर क्या उमीदे है क्या रणनीती है, सरगुजा की बात कर ले जहां से सभी 14 सीटे इस पर विधान सभह में आप लोग को मिली, आप जा रहे हैं। response है और जहां तक कोर्बा की बात है कोर्बा भी हम कई कारकम कर चुके हैं इस बार निश्ची तुरुप से कोर्बा की सीड भी निकलेगी और जो वहां के sitting MP थी उनके उपर निश्कृता का आरोप है उनने पिछले पांच वरसों में जन संपरक बिल्कुल नहीं किया है लोग उनको जानते भी नहीं है इसका भी लाब अपने को मिलेगा जांजगीर को लेकिए मैं सवाल होगा विधान सभा की आठो सीटे इस बार कॉंग्रेक्स के पास है हलाकि छतिस गर बनने के बाद से हमेशा आप लोग ही लोग सभा जीते रहें क्या इस बार भी ऐसी प्रणाम क उमीद है बिल्कुल जानगीर लोग सभा सीट भी जीत रहें हैं विधान सभा में ठीक है वहां अलग-अलग चीजें होती है अलग-अलग समिकरन होता है उसके कारण से वहां एक भी सीट नहीं ले पाए लेकिन ये मलब मोदी जी का चुनाव है राज को मलब और आगे ले सबसे बड़ा आर्थिक ताकत बनाने का चुनाव है तो दोनों की इस्सू अलग होते हैं गिधान सभा की इस्सव अलग होते हैं लोग सभा के अलग होते हैं एक सवाल जो सब के मन में रहता है जब से आप मुख्यमंत्री बने हैं, शायद अब तक के सब से मुदू भाषी और शांत मुख्यमंत्री हैं, पड़ी सहजिता के साथ लोगों से मुलकात होती है, बहुत सहजिता से लोगों ने आपको देखा है, लेकिन एक पक्ष ये भी सा जोद्यव जी से भी सीखे हैं, पच्चीस साल उनके साथ हमने काम किया, वो हमारे राजनीतिक गुरू रहे, पच्चीस साल में एक दिन भी उनको हम नाराज होते नहीं देखे, और कारकरताओं का जितना मान समान करते थे, वो सब हम उनसे सीखे हैं, लेकिन तीस साल से भी ज्यादा हमारी राजनीतिक लाइफ है, उसमें अगर कहीं जनहित की बात आती है, तो कोई भी रहे, वो हम से बक्सा नहीं जाता है, मलब प्रशासनिक, वो हम कड़ाई से लेते हैं, बिलकुल, कड़ाई से प्रशासनिक काम या जनता की बात जो है, आप वहाँ पर ढिलाए निवरते, एक चीज़ और भी जो चर्चा का विशा होती है, हमने देखा है कि कारकरताओं के साथ बड़ी सहस्ता के साथ और मुझे पता चलता है कि देर रात तक भी जब भी कारकरता कोई मिलने आता है पार्टी का, आप मना नहीं करते हैं, भले ही आपकी नींद में कमी हो हमारी योजनाओं को, पार्टी की रिति निति को, वही संपर करते हैं, वही जिताते हैं, अगर उनका माना और समान हम अगर नहीं करेंगे तो बहुत दिन हम चल नहीं पाएंगे मुख्यमंत्री बनने के बाद जश्पूर जब आप दोरे पर जाते हैं, क्या लोगों का रिस्पूंस वहां पर होता है, क्योंकि जश्पूर अच्छा खासा आप लोग उमीद कर रहे हैं कि डेवलप्मेंट में अच्छी उच्छाल मिलेगी उसका जश्पूर तो सौर्गे दिलीप सिंग जुदेव जी के कारण वो भाजपा का गड़ रहा है, पंचायद से लेकर सांसत तक भारते जनता पार्टी के वहां पर बनते आएं, 2018 के विधान सभा चुनाव में ठीक है, हम लोग एक भी सीट नहीं जीत पाए, लेकिन बाकी समय का आप रिजल देखेंगे, तो उतना किसी भी जिले में भारते जनता पार्टी को रिजल्ट नहीं मिलता है, जितना जस्पूर में मिलता है, तो तो दिलीप सिंग जुदेव मुदी जी का बनाय हुआ जिलाए. विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास इसको मुल मनतर मानते हुए, सब के लिए काम किया, उन्होंने गरीबों के लिए पका का मकान बनवाया, घर-घर बिजली, घर-घर पानी, बैंग का खाता, गैस का सिलेंडर, सोचाले का निर्माड, ये सारा चीज बताते हैं कि ये सब अधन्य मोदीजी ने किया, उसके बाद राम मंदीर से भी लोगों की भावना जोड़ी थी, वो भी उनके कारण संभव हो पाया, ठीक है, सुप्रीम कोट ने वो जमीन हिंदूओं को सोपा, लेकिन राम मंदीर का निर्माड तो मोदीजी के समय में हुआ न, तो उस दो निसान, दो प्रधान और दो विधान नहीं चलेगा, ये सब जो धारा 370 हटा है जम्मु का समय से, सब बड़े-बड़े काम, बड़े-बड़े निर्ने, आदर ने मोदी जी ने लिये हैं, वो बताते हैं, फिर तीन महने में जो मोदी की गारंटी को पूरा करने का, वो तो अपने स्पीच में कहा कि चतिगड के सरकार रोकेट की तरह काम कर रही है, तो ये सब बात है, तो ये सब का बहुत असर जनता में है 36 गड़ के लावा भी कई प्रदेशों में आप जा रहे हैं, आपको प्रचार के लिए भीजा जा रहा है, आप जा रहे हैं, वहां से क्या रिस्पांस देख रहे हैं? जैके अभी तक हम तीन बार मत प्रदेश जा चुके, जारखंड एक बार गए, तेलंगाना गए, और अभी उडिसा गए थे, सभी जगह भारती जनता पार्टी के पक्स में बहुत अच्छा वातावरन है, और हम तो कहते हैं कि जो हम लोग का नारा है, चार सो पार, बिलकुल यह होके रहेगा, बिलकुल मुख्यमाति जी, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्री आपका अपने वैस्तता के बीच समय निकाला और हमसे बातचीत की, तो मुख्यमंतरी विश्णो देव साय थे, और किस रणनीती के साथ आगे बढ़ रहे हैं, चाए दस साल के क पीजेपी हासिल करने में आमियाब होगी, फिलाज दिज्ये इजासत, नमस्कारी प्राइब्यों निकार, प्रणा प्रणा, अजिश्णों मुख्यमंतरी अपने बात।